ओम सर्वमंगल मंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। माँ भगवती की आराधना का पुण्य अवसर आने को है। नवरात्रि का समय है। नवरात्रि का समय दोनों बार जब वर्ष में आता है तो ऐसे समय में आता है जब ऋतु परिवर्तन होता है। गर्मी से सर्दी और सर्दी से गर्मी का दोनों समय का ये समय रहता है नवरात्रि का, चैत्र नवरात्र और अश्विन के नवरात्र। और ऐसे नवरात्रि का समय जो है ये हमारे लिए विशेष रूप से आराधना का, भक्ति का और संयमन का समय रहता है। चैत्र नवरात्र के समय शीत ऋतु से गर्मी का समय आता है और अश्विन के नवरात्र में फिर से ऋतु बदलती है और गर्मी से ठंडी के मौसम की तरफ हम जाते हैं। आध्यात्मिक दृष्टि से जो अश्विन नवरात्र है ये हमारे लिए भक्ति का समय है, अपने लिए आराध आराधना का समय है और अपने अंतःकरण में आध्यात्मिक ऊर्जा को जागृत करने का समय है, आध्यात्मिक ऊर्जा को ऊपर उठाने का समय है और अपने आप को शक्ति संचय से ओतप्रोत करने का समय रहता है आध्यात्मिक दृष्टि से। इस समय हम भगवती के नौ दिन में नौ रूपों की आराधना करते हैं और भगवती की आराधना करने का अभिप्राय हमारे जीवन में होता है कि हम अपने अंदर भगवती के अंदर की उस शक्ति को अपने अंदर प्रतिष्ठित करें और उस शक्ति का संचय करें, आराधना से सं, अपने आप को शक्ति से ओतप्रोत करें और उस शक्ति से ओतप्रोत करने के पश्चात अपने आप को माँ भगवती से एकीकृत करते हुए उस शक्ति का सदुपयोग जो है वो समाज के कल्याण के लिए करें, समाज के उत्थान के लिए करें। उपवास की हमारे यहाँ नवरात्रि में उपवास करने का भी विधान है। हमारे ऋषियों ने नवरात्रि के समय अन्न का त्याग कर फलाहार करने का विधान दिया है। ये अपने आप में एक बहुत वैज्ञानिक प्रक्रिया है। ये केवल आध्यात्मिक अर्थ नहीं रखती। आध्यात्म की दृष्टि से हम अपने आप को फलाहार करते हुए, संयम करते हुए अन्न का त्याग करके और फलाहार करते हैं ताकि हमारी जो चित्त की वृत्तियां हैं वो सात्विक रहें। हम सात्विक आहार लेते हुए, सात्विक भोजन लेते हुए अपने चित्त की वृत्तियों को एकाग्र कर संयमित होते हुए अपने उस परम तत्व की आराधना के लिए अपने आप को केंद्रित करते हैं। परंतु इसका वैज्ञानिक दृष्टि से भी एक बहुत बड़ा महत्व है। आयुर्वेद की दृष्टि से जब हम कुछ दिन तक नियमित रूप से एक ही आहार लेते हैं, हमारे यहाँ आहार की भी श्रेणियां हैं, सात्विक आहार, राजसिक आहार और तामसिक आहार।
अन्न जो है ये राजसिक आहार माना जाता है और अभक्ष्य भक्षण करने वाले जो लोग हैं उनका आहार जो है वो तामसिक आहार माना जाता है और फलाहार करना जो है ये सात्विक आहार माना जाता है। जब हम कोई एक प्रकार का आहार नित्य प्रति लेते हैं, कुछ लंबे समय तक एक ही प्रकार का भोजन करते हैं, तो जिस प्रकार का हम भोजन ग्रहण करते हैं उस अन्न से, उस भोजन से हमारे शरीर में रस उत्पन्न होता है। रस से हमारे शरीर में जो जूसेस पैदा होते हैं उससे हमारे अंदर शक्ति का आ, आ, शक्ति उत्पन्न होती है। तो हम जैसा आहार लेते हैं, आहार शुद्ध हो सत्व शुद्धि, जिस प्रकार का भी हम आहार लेते हैं वैसी हमारी बुद्धि बनती है, जैसी हमारी बुद्धि बनती है, जैसी हमारी वृत्ति बनती है, वैसे हम कर्म करते हैं और जैसे हम कर्म, कर्म करते हैं उसी के परिणाम में हमें वैसा ही जीवन भी प्राप्त होता है। तो जब हम नवरात्रि के समय हम जो अन्न का त्याग करते हैं उसके पीछे अवधारणा यही होती है कि हम जिस प्रकार का भी आहार ग्रहण करेंगे हमारे शरीर के पूरे परमाणु जो हैं वो उसी अन्न के बन जाएंगे, उसी आहार के बन जाएंगे। और यदि हम सात्विक आहार लेते हैं लंबे समय तक, तो सात्विक आहार लेते लेते हमारी बुद्धि भी सात्विक बनेगी और सात्विक बुद्धि के चलते हमारा चित्त जो है वो अधिक एकाग्र होगा और अधिक एकाग्र होने से हमारे विचारों में भी परिवर्तन आएगा और विचारों में परिवर्तन होने से हमारा जीवन परिवर्तित होता है, हमारे कर्म परिवर्तित होते हैं। बोलचाल की भाषा में भी हम सुनते हैं कि जैसा खाए अन्न वैसा होए मन। तो आहार का हमारे जीवन में बहुत बड़ा महत्व है और जिस चीज से हम जो भी आहार लंबे समय तक करते हैं उसी आहार से हमारे सारे शरीर के परमाणु जो हैं वो बनने लगते हैं। और जब ऋतु परिवर्तन होता है तो आजकल भी हम देख रहे हैं कि गर्मी से ठंडी की ओर जब ऋतु परिवर्तन होता है या गर्म, ठंडी से गर्मी की तरफ हम जाते हैं, ऋतु परिवर्तन होता है तो रोग बहुत होते हैं। जैसे अभी भी कोरोना तो है ही, लेकिन उसके साथ साथ वायरल है, डेंगू है, इस तरह की बीमारियां भी बहुत फैलती हैं। जब मौसम का, हम कहते हैं मौसम बदल रहा है इसलिए वायरल का बहुत प्रकोप है। तो मौसम बदलते समय यदि हम अपने शरीर के परमाणुओं को बदलकर उनको सात्विक रखते हुए और सात्विक आहार लेते हुए हम अपने शरीर की आयुर्वेद की दृष्टि से अगर हम उस संरचना को कंट्रोल करते हैं, अपने शरीर के परमाणुओं को कंट्रोल करते हैं, तो हमारे बॉडी की इम्यूनिटी भी इम्प्रूव होती है, हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो भी ज़्यादा स्ट्रांग बनती है और हम अपने आप को रोगों से भी बचा सकते हैं। इसलिए नवरात्रि में माँ भगवती की आराधना करते हुए अपनी जिह्वा पर, अपने मन पर, अपने सारी इंद्रियों का संयमन करते हुए हम अपने जीवन को संयमित बनाते हुए माँ भगवती के चरणों में अपने ध्यान को केंद्रित करें। और इस समय विशेष रूप से पिछले डेढ़ वर्ष से केवल हम ही नहीं, हमारा देश ही नहीं, पूरी इस धरती पर हर एक देश, हर एक व्यक्ति जो है कोरोना नामक महामारी से जूझ रहा है और ऐसे समय में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना और अधिक आवश्यक है। हम अपने आप को सुरक्षित रखें, मास्क लगाएं, वैक्सीन लगवाएं और संयमित जीवन जीते जीते हुए, संयमित आहार लेते हुए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए, एकांतवास का तो वैसे भी साधना के दृष्टि से हम देखें तो बहुत बड़ा महत्व है। तो जितना अपने आप को हम सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए अपनी साधना को करेंगे, उतना हमारे जीवन में हमें लाभ होगा और माँ भगवती की कृपा के हम पात्र बनेंगे। आप सभी के प्रति नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ के चरणों में प्रार्थना करती हूँ कि आप सब लोग अपने जीवन में संयमित रहते हुए माँ भगवती की आराधना करके उनके कृपा पात्र बने। हरिओम।
आप हमारे Santvani Channel को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।